वल्गम से हजुर लाई मिस्टर कांचा को चैनल में यो कथा हो 15 बर्सी ए काउटे को जसले आफु बंदा 21 बर्सा ठोली आयमे संगा गहीरो माया बस्था उसको जिवनले एवड़ा अरकाई मोडली नच कथा सुरू उन्चरा हामीले काउटेले हैर छाओ उँ आफनो अगाडी एवड़ा ट्रेनलाई गयको हेरी राचा रह यही बाटा यो कथा फ्लेश बैक मा जानचा याँ आमिले 15 बर्सी ए काउटेले हैर छाओ उसकूल देखी घर गई रागो छा उसले हैर लागी रागो छा उँ ठीक छाईना उँ बिमार छा रा उसले बोमिट बनी वही रागो छा तेई वेला त्याँ एवडी ची नाम की केटी आमची रा उसले हैल्प गर्ची काउटे त्याँ रूना थाल छा रा चीले उसले अंग्यालो हाली भान्ची कि केटी चाईना तिम्रो जेपनी पीडा चा सब ठीक होंचा भानेर उसले उसको घर समन पुराइदीन छी अनि उसले घर समन पुराइर उत्याँ बड़ा गई आल्छी घर बित्र चीरे बची उसको परिवार ले था उन्चा कि काउटे को तबिया ठीक छाई ना भानेर उसले चेक गर्नकोला येवड़ा डक्टर आउंचा डक्टर ले उसले बच्चा कि तिमले सेकेलेट फिवर भागो छा रफ तीमी आउनी तीन मयना समन घर भित्राई बसनु परचा येदी तीमी बाईर निस्किव भनणी तीम तो यो बिमारी सवे परिवार ले लागना सक्चा काउटे ले डक्टर ले भाने जसते ग Schmidtाऊ चा तीन मैने समन कताई बाइरा न गये घर बित्रै बस्षा। ठीक हुदा बित्तीके उस सई वन्द पईला चीको घरा जांच एवडा फूल को गुच्छा लियेरा। उसले धन्यवाद गर्णुक लागी। चीको भरा फूगी उसले फूल दिन्च औनी थैंक्यू बांदै बांच मो पईले यहां आउनी थियें तरा डक्टरले मलाई तीन मैना समन बाइर न न निसकीनू बने गो थियो। उसले बन्च तिमले माँ बढ़ा कोने बनी सायता चाइनच बनी मलाई अफ्टार नमानी वहाला है। तब चीले बन्ची माँ वड़ा कंड़क्टर हू र तिमले चांच बनी तीमले बनी मसंगा आउना सक्छा। चीले ्लूगा फेर राको थी र कावटे ले उसलाई हेरे राको थियो तेही बला चीले उसलाई हेर ची अनि कावटे अक्कान बक्कल भःर्श त्यााँ वाट्डा भागी आलच उस पषी कावटे धेरी दिन सम्मन ची को घर को अरि परी घुमिरांच रा एक दिन उसले चीलाई कोईला उठायेको एर्छा राउसको मदतको लागी उँची को घरा जान्छा अनि उसले बन्चा कि केमा तपेको कुणनेई हेल्प गरना सक्छू चीले बन्ची ठीकेई छा तेस बाय मुंतिरा अलिकेती कोईला रायेको छा त्यो लियरा आई अनि जब उँ काउटे को लागी टावल लेरा आउची त्या आमिले एर्चाउं चीले बनी आफनो लुगा खोली सागी रही छी काउटे लजायरा पसीना पसीना भाको थियो तर चीले उसले बन्ची कि मला एरा बंदै उसले कीस गना थाल्ची अनि यहां दुई जाना एकर अफनों मन कुकूरा शेर गरना थाल्चन यहां अमिले था लग्सा कि दोई जाना ले एकर कालाई एक गमए धेरै माया गना थाले गाछन एक दिन दुई जाना डिनर को लागी बाएर जान्चन जाहां सबई जाना ले इनी ओरलाई नहीं हेरी रागा थिये किना कि दुई ज एकर का संगा उमेर मा धेरेई ठोला साना थिये। जसले गरता ची या अनकमफर्ट फिल गर्ची। अनि दुई जना या वड़ा कसे ले न देखिनी थाउमा एवड़ा झेलको पास जान्चन। अनि त्या गयर एकर का संगा टाइम स्पैन गर्चन। उसपजी आमेले काउटे को स्कूल का साथ्योर लाई एर चाऊं। जया आवड़ी केटी ले काउटे लाई मन परोंशी। तरा काउटे ले उसले बाल दी देना। किना की उता ची संगा एकदमे धेरे माया गर्चा। एता ची को उसको काम्मा पर्मोशन भागो छा। उ एकदमे खुसी छी। तरा उ काउटे ले केटी नोग जोग हुँँचा। और लास्ट चोटी इनी अरू एकर का संगा जेगा जेग हुँँचा। और अरको दिन ब्याना चीले काउटे ले केई न भणी त्यां वड़ा निसकी आलची। किने कि उसको पर्मोशन भागो थियो एवडा अरको सहर्मा। औ काउटे ले सोजी भनता उसले पक्काई जाना दिने शाइना। अनि ब्याना काउटे जबा ची को घरा आओछा। उसले था हुँचा कि ची यहाँ बाड़ा गई सकी गरे छी। काउटे एकदमाई दुखी भागो छा। उसे को यातमा समाई बिताई राको छा। कसे संगा बनी तेती बोलने गर देन। हेर्दा हेर्दा हेर्दाई आठ बर्सा बिती सक्यों जां काउटे अब तेज बर्सा को भई साये गोछा। रा हईले उसले चर्च मा तीनसो जानाले जले रा मर्नों को लागी छोड़ी दियो। काउटे ले यान सोचकबनी थिये ना कि उसको भेट ची संगा एसरी उने छा बने रा। चीलाई कटगरमा बुलाए रा उसमाधी आरोप लगाई छा। रा चीले आफनों गलती मानी बनी आल छे। तरा उसले भनची कि हो। म चानते भनी उनी हरले बचोना सक्ते। तरा मलाई एसतो गरना दिये नान। मलाई चर्च को ढखा खोलनाई दिये नान। जाजले भनचा कि दस्तावेज माँ साफ लहेको छा कि गुनेगार तिमी नहीं हो। रत यसमा तिमरुस साइन बनी छा। चीले भनची मोईले कुनी साइन गरेको छाई ना। जाजले भनचा ठीक गई छा तिमले भरकर एवडा कागाज मा साइन गरोर दियो। आमिली तिमरुस साइन मिलायरा एर छा। यदि तिमरुस साइन रहिंचा भनी तिमी दोसी छाई नियो। तरा एक्षिन पशे चीले मानी आल छी। उसले भनची की हो तियो मेरो ने साइनो। एक्षिनली ची अनपड केटियो। उसले पणना लेखना आओ देना। रा उसले चान थीने की उँ अनपड शी भन्ने कुरा कसेले थाहोस हनारा। उँ आपनो पर्मोचन होधा बित्ती गई काउडेला छोडेर गई। वेलड काउटे भीत्राई बाड टूटी आलेओ। उसले फैसला गर्चा कि उँ ची सांगा भेटना जानचा जेलमा उसको यवड़ा छोरी मनी राई छा। उँ ची कई याद मा बांची रहेको छा। जसरे गरता उसको आफनो बुडी संगा डिबोर्स पनी भई सके। काउटेले केही कबिता ची को याद मा लेहेको थीयो। रह उसले यो कबिता रिकोर्ड गरी चीलाई पठाँचा। चीले उसको कबिता सुनी उँ एक दमे खुसी हुन छे। उपनी काउटेको लाई कैई लेहना चान छी। तर उसले पणना लेहना आओ दैना। तेहीं बहेरा उप पड़ाई लेहाई सुरू गर्छे। अनि कैई दिन माई उँ लेहना सीखेरा काउटेको लागी वड़ा चीठी लेह से। अनि उसको रिपलायेको वेट गर्छे। अब हेरदा हेरदे 15 साल बिती सकेओ तर काउटेको कुने रिपलाये आगो छेएना। अईले ची धेरै बुडी बई सकी। अनि जेल मा उसको रामरो ब्यभार हेरेरा उसले जेल बाटा चाड़े छूट मिली आलचे। जेल मा ची संगा कोई बणी भेटना आउन थेना。 तेमी बरा जेलर मैडम ले काउटेल ए फोन गरंछे। गीनैगी काउटेले चिछी वड़ा ची संगा कुरा गर्ने गर्थियो। काउटे केई दिन समन सोंचे रा उँ चीलाई लिवना जेल मा गई आल छा अनि धेरेई बर्षा पची दुई जाना को भेड हुन छा चीही काउटेलाई हेरे रा एकदमी खुसी थी काउटेले चीलाई बांचा मैले तिमरो बसनेको बंदबस गरी सायगा छो अनि नजीगे यवडा लैब ररीपनी छा जान धेरेई किताब आरू छान तिमीलाई पर्णा लेखना मन पर्चानी तेही भायरा उसले काउटेलाई सोची कि के तिमीले बिहे गरियो काउटेले बांचा हो मेरो एवडा छोरी बनी छा रा मेरो बुडी संगा डिबोर्स पनी भाई साग्यो काउटेले बांचा कि तिमीले जे गरियो के तिमीलाई उसको पचुतो छा चीले बांची चा तरो मरेगा मांचे पहला काउटेले जोईले पनी चीलाई कभीता सुनाई सोधने गरते हो कि तिम ले यो कथा बाटा के सिखिऊ हो अईले उसले चीलाई सोच्चा कि तिम ले आफनो जीवन बाटा के सिखिऊ चीले वन्ची मोईले पड़ना लेखना स्थिखें किने कि अंत्मा मा जेल मा आयें औनी या मोईले त्यो सब स्थिखें जुन मा आफनो जीवन मा स्थिखना चान्तें उस पची आमेले एर्चाओ कि काउटेले चीलाई उसको रूम्मा पुराई दिन छा अनि उसलाई भन्चा कि मा एक अपता बची या आमने छो भन्दय उद तियां बड़ा गई आल छा चीले आफनो किताब आरो बाईरा निकाल छे अनि उसमाथी टेकेरा आफुले फांसी लगायारा मरी आल छे यो गुर काउटेले था उदा उल लास्टेरी दुखी उँँचा चीले काउटेको लागी ओड़ा चिठीरा डबबा छोड़े गी थी चिठीमा लहेगो थियो कि यो डबबामा मैले जेलमा कमायेको जीबन भरेको कमायी छा मज आणचु यो पईशा तोईले त्यो केटीलाई दे जुन त्यो हाधसामा बचेगी थी अनि साथमा उसले काउटेले हेललो पनी लहेगी थी जसले पड़ी काउटे एकदमे दुखी उन्चा रा धरधारे रुना थालचा अनि चीको अंतिम कामलाई पूरा गर्णा निस्कीन छा उ त्यो केटीको बास जानचा जुमकी चर्च मा आगो लागदा बची की थी त्यो केटी वहले ठुली भईशाएकी छे उसंगा भेर्धा त्यो केटीले काउटेले सोच छे कि तिमी दुई जानाको बीच के रिसा थियो रा जा काउटेले सबी कुरा बंचा आफनोरा चीको कुरा उसलाई भंदा भंदाई उ धरधारे रुना थालचा अनि त्यो पहिशाको डबा दिदे बंचा कि चीले आफनो जीबन भरीको कमाई तिम्रो लागी छोडेगी छे तो डब्बा हेरेरा उसलाई उसको बाला पन यादाउंचा जान केम्प मा उसको यो डब्बा चोरी भागो थियो उसले बंचे यो डब्बा दम राखी आलचु तरह यो पहिशा मो लिना सक दिना तबा काउटे ले बंचा कि मो यो पहिशाको के गरूं केटे ले बंची यो पहिशा तपेले चर्ष मा दान गर्दा होंचा काउटे त्यां बड़ जानता जानते बंचा कि के माईले यो पहिशा चीको नाम मा दान गना सक्छो केटी ले हुन्छावा बांची काउटे त्या मड़ा गोई आलछा अनि लास्टमा आमीले एर्षाओं कि काउटे आपनो छोरीलाई लिये र चीको कबर मा जान्छा अनि उसले आपनो र चीको कथा सुनोना थालछा रा उसको छोरीको मीठो स्माइल को साथ यो मुवी यही दि आइंड हुन्छा आई हो गाईज हजुर हवरललाई मेरो एक्स्मिलेनेशन मन परे होला मन परे लाइक, शेयर, कमेंट गर जानुस अनि चैनलना नया उन्छा वानि सब्सक्राइब त गर जानुसाई तेज़ो बंद ही मुवी यही बेटनेशन येवड़ा और को नया कथामा तवसमन को लागी धन्यवाद